Hello dear students, welcome back to organise knowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें डिस्कस करेंगे worksheet 97 for class ninth, subject social science है। और ये worksheet आपके लिए फोर्थ ऑफ मार्च 2022 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की जो worksheet है स्टूडेंट्स उसमें हम chapter five natural vegetation and wild life इसका मैप वर्क करेंगे। और पिछली कई worksheet से हम मैप वर्क कर रहे हैं, ठीक है। तो आपको काफ़ी यहाँ पर प्रैक्टिस कराई गई है वर्कशीट्स के थ्रू मैप वर्क की। सो, इसी मैप वर्क को हम आगे कंटिन्यू करते हुए ये आज जो है इसमें हम डिफरेंट टाइप ऑफ जो वेजिटेशन है इंडिया में वो हम स्टडी करेंगे। सो worksheet शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो, देखिए क्या दिया गया है। On the given outline political map of India identify the natural vegetation type marked as A B C and D by using the following information and write their names on the line given there. तो देखिए यहाँ पे आपको फाइव टाइप्स के जो है क्या दिए गए हैं, वेजिटेशन दी गई है नेचुरल वेजिटेशन, और आपको मैप दिया गया है इंडिया का पॉलिटिकल मैप। तो आपको भी इंडिया का पॉलिटिकल मैप लेना है और उसके ऊपर इनको मार्क करना है। सो फर्स्ट है ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, ठीक है। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट जो है ये मेनली जहाँ पर 200 सेंटीमीटर से ज़्यादा रेन होती है वहाँ पर ये प्लांट्स, यहाँ पर ये वेजिटेशन ग्रो करती है। Mainly like Andaman Nicobar island है, लक्षद्वीप है, तमिलनाडु के जो तट हैं, ठीक है ना, वहाँ पर। उसके अलावा असम के जो कुछ ऊपरी भाग हैं उनमें जो है ये वेजिटेशन मिलती है, that is having tropical rain forest, ठीक है। तो हम एक बार थोड़ा सा डिटेल देखेंगे, उसके बाद हम देखते हैं। सेकंड दिया गया है area state having thorn forest. Thorn यानी जो कांटेदार झाड़ियाँ हैं वो, तो जहाँ पर बारिश कम होती है तो लगभग सेवेंटी सेंटीमीटर से कम जहाँ बारिश होती है वहाँ पर थॉर्न फॉरेस्ट जो है वो मिलते हैं। लाइक गुजरात है, राजस्थान है, यूपी, हरियाणा के कुछ एरिया, वहाँ पर इस तरह की की थॉर्न फॉरेस्ट जो है वो देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट देखिए नंबर थ्री है union territory having mountain forest. Mountain forest कौन से फॉरेस्ट हैं? माउंटेन फॉरेस्ट जैसे कि जो पर्वतों में पाए जाते हैं माउंटेन्स, ठीक है, और अलग-अलग हाइट पे अलग-अलग तरह के जो है ये फॉरेस्ट पाए जाते हैं। लाइक अगर हम बात करें तो जो चौड़ी पत्ती वाले जो ओक होते हैं, चेस्टनट होते हैं, इसके अलावा कोन ट्रीज होते हैं, अल्पाइन ट्रीज होते हैं, लाइक जूनिफर है, पाइन है, बर्च है, ये सब क्या कहलाते हैं, ये सब माउंटेन फॉरेस्ट कहलाते हैं, ठीक है। तो जम्मू कश्मीर है, जो भी माउंटेन एरिया है वहाँ पर ये पाए जाते हैं। उसके बाद देखिए area state having mangrove forest. Mangrove forest कौन से होंगे, यानी जो जहाँ पर डेल्टा बनते हैं, मेनली पश्चिम बंगाल का जो एरिया है, ठीक है, तो वहाँ पर जो है ये जो मैनग्रोव हैं वो पाए जाते हैं। और इनमें सबसे फेमस हमने worksheet की थी तब क्या था कि जो सुंदरवन है, जहाँ पर सुंदरी नाम का एक जो ट्री है वो पाया जाता है, इसीलिए इसका नाम सुंदरवन कहा जाता है। ये वहाँ पर पाया जाने वाला खास जो है क्या है, प्लांट है। क्लियर। उसके बाद आता है tropical deciduous forest. Tropical deciduous forest क्या है कि जहाँ पर 70 सेंटीमीटर से 200 सेंटीमीटर तक लगभग बारिश होती है, वहाँ पर ये ट्रॉपिकल डेसिडुअस फॉरेस्ट पाए जाते हैं। और इंडिया की बात करें तो काफ़ी एरिया में ये जो फॉरेस्ट हैं फैले हुए हैं, इनको हम मानसूनी वन भी कहते हैं, ठीक है, मानसूनी जो फॉरेस्ट होते हैं ये भी कहा जाता है। आ, तो अब आपको क्या करना है, आपको मैप में इनको करना है। तो मैप में ऑलरेडी जो है मार्क किए हुए हैं, इसी तरह से आप भी मार्क कर लोगे। तो देखिए ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट हमने पढ़ा था कि जहाँ पर बारिश ज़्यादा होती है तो ये जो है बी बी हो जाएगा tropical rain forest Assam. Clear. तो नंबर वन हमने दे दिया, तो यहाँ पे भी आप लिख सकते हो लाइक ये बी होगा। उसके बाद थॉर्न फॉरेस्ट कौन से होंगे, जो राजस्थान का एरिया है सी वाला, ये जो है थॉर्न फॉरेस्ट हो जाएगा सेकंड पे। उसके बाद देखिए माउंटेन फॉरेस्ट, माउंटेन फॉरेस्ट जो है वो कौन से होंगे, माउंटेन यानी जो पर, पर्वतीय हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये नंबर थ्री हो जाएगा ए, ये वाला पार्ट दिया गया है, यहाँ पे माउंटेन फॉरेस्ट होंगे। उसके बाद आपको दिए गए हैं मैनग्रोव फॉरेस्ट। मैनग्रोव फॉरेस्ट कौन से होंगे, मैनग्रोव फॉरेस्ट लाइक ये जो एरिया है यहाँ पे, ये जो है क्या है, यहाँ पे मैनग्रोव फॉरेस्ट जो है मिलते हैं, ठीक है। उसके उसके अलावा मैनग्रोव फॉरेस्ट यहाँ पर भी जो है मैनग्रोव फॉरेस्ट आपको मिलते हैं, बट यहाँ पे आपको केवल यही दिया गया है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर फिफ्थ दिया गया है हैविंग ट्रॉपिकल डेसिडुअस फॉरेस्ट, यानी जिसकी पत्तियां झड़ जाती हैं तो वो यहाँ पर डी जो है इस एरिया में क्या होंगे, डेसिडुअस फॉरेस्ट होते हैं। तो ये आप जो है इसमें कर देंगे। तो ये थी स्टूडेंट्स आपकी आज का मैप वर्क। आई होप सभी को ये चीज़ें क्लियर हैं। कोई भी डाउट है तो पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट worksheet के साथ। Take care, have a nice day.